हेलो दोस्तों, मेरा नाम संदीप है और आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे अपने कंप्यूटर से आप हिंदी में, मराठी में, तेलुगु में या आपके किसी भी भारतीय पसंदीदा भाषा में आप कंप्यूटर के थ्रू टाइप कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए सीखते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको इस लिंक पे जाना होगा। ये लिंक जो है मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा ताकि आप लोग इसे आसानी से यूज़ कर सकें। मैं अपने फेवरेट ब्राउज़र यानी कि जो क्रोम है उस पर क्लिक करूंगा और ये लिंक पेस्ट कर दूंगा। अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे हमें एक Google input tool for Windows या ऑन विंडोज़ करके एक ऑप्शन मिलेगा। हम इस गूगल इनपुट टूल्स के राइट साइड में अगर हम देखेंगे तो हमें बहुत सारी भाषाओं का लिंक दिखेगा। हमें जो भाषा अपने कंप्यूटर पे इस्तेमाल करना चाहते इस्तेमाल करना चाहते हैं हम उसे सिलेक्ट करेंगे। मैं मराठी सिलेक्ट करूंगा, मुझे हिंदी में भी टाइप करना है और मुझे तेलुगु भी थोड़ी बहुत आती है तो मैं तेलुगु सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके नीचे I agree to the Google terms of service पे क्लिक करेंगे और डाउनलोड का बटन क्लिक कर देंगे। ये कुछ एक एम बी के आसपास कुछ ये सेटअप होगा, हम इसे डाउनलोड कर लेंगे। जैसे ही ये डाउनलोड हो जाएगा हम ओपन फोल्डर करके इसका सेटअप हम रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देंगे। ये हमें परमिशन मांगेगा, हम इसे येस कर देंगे। एक बार इंस्टॉल हो जाने के बाद ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट का मैसेज देगा, हम इसे क्लोज कर देंगे। अब दोस्तों आप अगर देख सकते हैं तो यहाँ राइट साइड में लैंग्वेज का ऑप्शन आ चुका है, इंग्लिश, हिंदी, मराठी और मैंने तेलुगु भी सिलेक्ट किया था इसलिए तेलुगु। अब हम इसका डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं। जैसे मैं ये मेरे पास एक पहले से notepad है यहाँ, मैं इसका फॉन्ट थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि आप लोग देख पाएँ।
अब दोस्तों, आपको अपने Computer स्क्रीन पे विंडोज़ की बटन और स्पेस की बटन दबाना है। अब यहाँ पे ऑटोमेटिक जो हाईलाइटेड language होगा वो सिलेक्टेड हो जाएगी। अब सपोज़ मैं यहाँ कुछ टाइप करता हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं किस तरह से मैं अलग अलग भाषाओं में यहाँ टाइप कर पा रहा हूँ। इसके शॉर्टकट के अलावा यहाँ पे आप क्लिक करके भी ये भाषाएँ सिलेक्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों, सेव करते वक्त हम यहाँ पे इसे सेव एज करेंगे और एनकोडिंग में हम UTF-8 select करेंगे। सेव करेंगे। रिप्लेस इट का ऑप्शन आ रहा है, मैं उसे येस कर देता हूँ। अब आप अगर अपना टेक्स्ट पैड ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये अलग अलग लैंग्वेजेस में पहले से सेव हो चुका है। तो दोस्तों, इस तरह से हम अपने Computer से किसी भी language में टाइप कर सकते हैं जो भी गूगल इनपुट सपोर्ट करता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और मिलते हैं हम हमारे अगले वीडियो में। धन्यवाद।